पूरी दुनिया में इंटरनेट गवर्नेस को लेकर कोई विशेश खानून नहीं बना हुआ है इसको लेकर हाली में यूवन की ओर से एक कॉन्फरेंस भी हुई इसमें जयबूर के निवासी और यूवन में आईयलो में आईटी एडवाइजर डॉक्टर डीबी शर्माने भी अपने विचार रखे उन्होंने कहा कि भार्ट में तैयार आरों के एप सही है लेकिन उसकी प्राइवेसी में उसमें बहुत ही कमिया है सुनिए क्या कहा यूनाइटी नेशन समी आईटी एडवाइजर डॉक्टर डीबी शर्माने नमस्कार आज पूरी दुनिया कोरोना महामारी के दौर से गुजर रही है हमारी सारी वर्ग कल्चर कारिशन स्कृति बदल चुकी है सब कुछ इंटरनेट के मात्यम से हो रहा है जिस चाहे गवर्नोंस हो चाहे प्रवंदन हो चाहे एड्मिस्ट्रेशन हो चाहे उस्च्छ सब कुछ इंटरनेट के मात्यम से हो रहा है इन अहलातों में इंटरनेट की सिर्फ चुनोतिया ही नहीं बड़ी है इसका लोड भी बढ़ गया है सरकारें भी बावत चिंतित हैं तकनीकी विद्बी बावत चिंतित हैं फर अग्जेंपल अभी किसी देस में कोई घटना हो जाती है तो तुरंट लोकडाउन कर दिया जाता है अब लोकडाउन होने पर कोई व्यक्ति जिसका प्रोफेशनी इंटरनेट पर डिपेंडेंट है अंतरास्ट्री इस्तर का वो सब कुछ लोकडाउन हो जाता है इन हलातों में सरकारों को सूचना है इंटरनेट सर्विस प्र 2005 में अंतरास्टिय इस तर पर शेक्तरास्ट ने एक इनफर्मेशन सोसाइटी डवलू SIS के नाम से सिखर सम्मिलन का आयोजन किया था जिसका परिणाम ये था कि एक IGF इंटरनेट गवर्नेंस फॉरम की स्थापना की गी थी इस फॉरम का काम है नए कानून बनाना ताकि वो अ गवर्न कर सकें इसकी एकसरसाइज के रूप में इसके तीन मॉडल बनाये गए हैं जिन मॉडल पर विचार करने के लिए मन्थन करने के लिए हम पिछले वीक सटड़े तक ओनलाइन मीट माध्यम से एक तत्यूए ते जिसमें आसी देशों के प्रतिजित थे जिसमें पाच कॉंटिनेट साइमिल थे इनमें सब ने विचार किया कि हमारा अंतराश्टी तर लेवल का कानून कैसा हो जो इंटरनेट को सही तरीकी से गवर्न कर लाए यसे फर एक्जेम्पल में हिंदोस्तान का एक उधार लेता हूँ प्राइवेसी यानि किसी विक्ति की प्राइवेस से बचना है और दूसरों को बचाना है तो आपके जो पर्सनल एट्रिब्यूट से ना उनके बारे में जो एप है वो हर विक्ति को सूचना देती है इसका मतलब आप प्राइवेसी को कंप्रोमाईज करके आप फैसलीटी लेते हैं यही एप अगर अमेरिका में होती तो पह तो इन सबी चीज़ों को एक सही तरीके से एक इंटरनेशनल गवर्नेंस के प्लेटफॉर्ब पर लाने के लिए किस तरह का कानून हो इस पर विचार करने के लिए उनाइटेड नेशन्स चिदित है और हम सब दुनिया के जो लोगों के साथ में मिलके विचार कर रहे हैं मै तक ये पूरी तरीके से इनाइटेड नेशन्स का कन्वेंशन बनके इनाइटेड नेशन्स के प्लेट पर पास नहीं हो जाता है वो दुनिया के लिए कानून नहीं बनने जाता है थैंक्यों बहुत बहुत अन्यबाद